दोस्तों नमस्कार। कांग्रेस की सोनिया सेना के खिलाफ में मोदी सरकार ताबड़तोड़ कार्रवाई करने में लगी हुई है। मोदी सरकार के बड़े एक्शन की वजह से वाड्रा कांग्रेस का सुख चैन सब कुछ छिन चुका है। अब pm modi के केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने कांग्रेस पार्टी को कारण बताओ नोटिस भेज करके लुटियंस दिल्ली के चाणक्यपुरी में स्थित एक फ्लैट खाली करने के लिए जो है आदेश दे दिए हैं। इस फ्लैट में कांग्रेस पार्टी प्रमुख Sonia Gandhi के सचिव विंसेंट जॉर्ज रह रहे हैं। कांग्रेस को भेजे गए नोटिस में कहा गया है कि इस बंगले को खाली करने का निर्देश दिया जाता है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक 25 मार्च को दोस्तों जारी इस नोटिस में कहा गया है कि फ्लैट नंबर सी वन ज़ीरो नाइन पर कब्जा अवैध तरीके से किया गया है और इसे खाली तुरंत किया जाए। नोटिस में कहा गया है कि इस आवास का आवंटन 2013 में मंत्रालय के संपदा निदेशालय ने रद्द कर दिया था। अधिकारियों के मुताबिक दिल्ली की वीवीआईपी इलाके चाणक्यपुरी में स्थित इस संपत्ति में अधिक रहने के लिए कांग्रेस पर लगभग 3 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया जा सकता है। अधिकारियों ने कहा कि पार्टी को 3 दिन के भीतर नोटिस का जवाब देने के लिए कहा गया है। नोटिस में व्यक्तिगत रूप से पेश होकर के ये बताने के लिए कहा गया है कि बेदखली का आदेश यानी कि इविक्शन नोटिस क्यों नहीं जारी किया जाए। नियम कहता है कि इस केस में जिसे बंगला दरअसल आवंटित हुआ था वो व्यक्तिगत रूप से या विधिवत अधिकृत प्रतिनिधि के माध्यम से इस मामले में पेश हो सकता है। अधिकारियों ने कहा कि यदि आवंटी कारण बताओ नोटिस का जवाब नहीं देता है या फिर निर्धारित समय के भीतर पेश नहीं होता है तो मामले को एक तरफा जो है इसका फैसला किया जा सकता है। केंद्र सरकार पूर्व मंत्री और पूर्व सांसदों से सरकारी बंगले खाली करवा रही है। एक रिपोर्ट के मुताबिक मोदी सरकार के पहले ही साल 460 नेताओं से सरकारी बंगले खाली कराए गए थे, यानी कि जो सोनिया सेना के जो नेता हैं वो बंगले में मौज काट रहे थे, उनको खाली करना पड़ा। नेताओं से बंगले खाली कराने के लिए मकसद से 2019 में मोदी सरकार ने एक सख्त कानून भी बनाया था। इस कानून के मुताबिक समय पर बंगले खाली न करने पर 10 लाख रुपए तक के जुर्माने का प्रावधान जो है किया गया है। इसके अलावा यह भी कहा गया है कि नोटिस मिलने के 3 दिन बाद सरकार बंगले खाली कराने की प्रक्रिया शुरू कर सकती है, अगर नोटिस का जवाब नहीं भी दिया तो। तो सीधे तौर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक्शन में दिखाई दे रहे हैं। मोदी सरकार जो है लगातार एक्शन में दिखाई दे रही है। एक के बाद एक कांग्रेस की सोनिया सेना पर ताबड़तोड़ कार्रवाई की जा रही है और अब जो है Sonia Gandhi के सचिव पर तगड़ी कार्रवाई की गई है और करोड़ों रुपए का नोटिस दरअसल उनको थमा दिया गया और कहा है कि ये आपसे वसूला जा सकता है क्योंकि सीधे तौर पर आपने कानून को ताक पर रखा है, कानून की धज्जियां उड़ाई हैं, संविधान को जो है तार तार करने की कोशिश की है।
बहरहाल जो दोस्तों सोनिया सेना के ऊपर मोदी सरकार की तगड़ी कार्रवाई हुई है, जिससे वाड्रा कांग्रेस में हड़कंप मच चुका है। इस पर आपकी जो भी राय है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे अपडेट के साथ में। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साइड बने बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, ताकि जब भी मैं कोई नई रिपोर्ट लेकर आऊँ, कोई नया अपडेट लेकर आऊँ, तो इस बात की जानकारी आपको खुद ब खुद लग जाए।